दोस्तों अगर आप Android phone चलाते हैं तो जाय सी बात है आप WhatsApp तो जरूर चलाते होंगे आज मैं आप से बात करने वाला हूँ टू स्टेफ वेरिफिकेशन के वारे में दोस्तों इसके जरी हम कैसे अपना WhatsApp सेक्योर कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को भी दवाएं ताकि हमारी लेटेस वीडियो आप तक मिलती रहें दोस्तों मेरा नाम है सेफ इम्तियाज आप देख रहे हैं स्काइकिंग टेकनिकल चलिए इस वीडियो को शुरू करें दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टू स्टेफ वेरिफिकेशन की जो के WhatsApp में बहुत ही सेक्योर बनाती है आपको WhatsApp अगर आप जो भी नंबर इस्तेमाल कर रहे हैं जो भी आप नंबर यूज करें अपने फोन में अगर आपको वह नंबर गिर जाता है लेकिन आपको WhatsApp चालू रहता है ऐसे में क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा दिनों तक आपका जो नंबर है वह बंद रहता है तो जो कंपनी है वह नंबर किसी और को दे देती है ऐसे में वो अपना WhatsApp फिर बनाता है तो आपका जो है WhatsApp वो आपके फोन से हट जाता है आपके फोन से लगाओट हो जाता है और ऐसे में उसके फोन में जो है लॉग इन हो जाता है तो हम ऐसा क्या करें जो हमारी जो चैट है या फिर जो हम जो हमने बात की है किसी से भी तो वो उ ज़्यADH secure कर सकते हैं मैं आपको बताने वाला हौं two step verification के वारे में तो चलिए हम अपने mobile screen की तरफ चलते ही वहां आपको बताते है पूरिवात दोस्तों हमें का करना सबसे पहले जाना है अपने whatsapp में वहां पर आपको three dots दिखते होंगे यहां आपको क्लिक करना है यहां पर क्लिक करने के बाद settings में जाना है setting में जाने के बाद आपको account का option मिल जाता है वहां आपको क्लिक करना है तो दोस्तों वहां क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है यहां आपको देखता होगा option two step verification तो दोस्तो simply हमें यहां क्लिक करना है और दोस्तो यहां पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा यहां पर हमें इनेवल पर क्लिक कर देना है और दोस्तो कोई solid सा हमें six digit का pin एंटर करना है जो कि हमें याद रहना चाहिए क्योंकि आगे future में तो दोस्तों मैंने यहां पर six digit का पिन डाल दिया है और दोस्तों यहां पर email आपसे मांगेगा अगर आप फिर भी अपना पिन भूल जाते हैं तो ऐसे में आपसे एक email आईडी मांगेगा जिससे आप आसानी से recovery अपने पिन की कर सकते हैं तो दोस्तों हम अपना email address डाल देते हैं तो दोस्तों हमने email address डाल दिया है अपना और next कर देते हैं दोस्तों next करने के बाद फिर हमारा email address मांगेगा यहां फिर भी डाल देते हैं और दोस्तों डाल दिया हमने दोबारा फिर save कर देते हैं दोस्तों save होने के बाद two step verification is enabled यानि आप इसका मतलब यह है कि आपका जो two step verification है वो अब लग चुका है तो हम WhatsApp जब भी अगर साथ दिन बाद हमें ऐसी emergency पढ़ जाती है कि हमने uninstall करना पड़े या फिर हमारा जो number है वो गिर जाए तो ऐसे case में कोई दूसरा अगर login करता हमारे WhatsApp को तो वहां पर two step verification का pin मांगेगा जो के सिर्फ हमें ही पता है उसको पता नहीं है तो इसलिए वो हमारा WhatsApp login कर ही नहीं पाएगा दोस्तो अगर साथ दिन के बाद अगर ऐसा होता है कि वो login करता है तो दोस्तो login तो कर सकता है वो लेकिन आपकी जो private chats थी या फिर कोई और चीज भी थी आप चैट कर रहे थे या कुछ भी ऐसा था आपके WhatsApp में तो वो permanently delete कर दिया जाएगा WhatsApp की तरफ से और वहां पर नया खा खुलेगा उसका और वो नया यूज करेगा तो दोस्तो ऐसे यह काम करता है और बहुत ही सेफ है सुरक्षित है तो मैं आपको यही रिक्मेंड करूंगा अगर आप अपने WhatsApp को सेफ रखना चाहते हो या सुरक्षित रखना चाहते हो तो दोस्तो इस option का यूज जरूर करें तो आपको पता चल गया होगा कि टू स्टेप वेरिफिकेशन कैसे यूज कर सकते हैं उसके जरीर हम अपनो WhatsApp कैसे सेक्यूर कर सकते हैं तो दोस्तो आयोप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजी इस वीडियो को और सस्क्राइब कीज चैनल को और यह वीडियो शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बवाए